वीडियो लाइक ज़रूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज़ ये वाला free telegram channel ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करिए और स्कोर अपना तुरंत कमेंट करके बताइए कितने सही हो रहे हैं, कितने गलत हो रहे हैं, जल्दी से कमेंट करके बताइए।
नाम है वैभव और आप लोग देख रहे हैं UPPSC best online coaching YouTube channel. दोस्तों, इंडियन Geography और वर्ल्ड Geography के तकरीबन 3000 क्वेश्चंस को हम लोग कवर अप करने वाले हैं। अभी तक जो कवर अप हुए हैं ये करीब एक ग्यारह सौ बीस क्वेश्चंस जो हैं वो कवर अप हो चुके हैं। प्लेलिस्ट में जाओ, प्रीवियस सारे वीडियोस को देख डालो। ये जो वीडियोस है ना, ये इतने इंपॉर्टेंट है, समीक्षा अधिकारी का पेपर चुटकियों में निकाल सकते हैं। सारे क्वेश्चंस को यहाँ पर देख डालो, Geography के हर एक क्वेश्चन को यहाँ पर बताया गया है, जो संभावित है वो सारे क्वेश्चंस यहाँ पर इंक्लूडेड है। अभी जो आप देख रहे हो यहाँ पर, ये जो है आपका महेश वर्णवाल जी की जो बुक है, उस बुक से बनाए गए क्वेश्चन हैं और ये वो क्वेश्चन है जो अभी तक आए नहीं है बट आने की संभावना है। सो यहाँ पर चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना और यहाँ पर इस वाले वीडियो को कंप्लीट देखो, कमेंट सेक्शन में अपना रिएक्शन भी जरूर देना, ठीक है। और अगर आपको ये पीडीएफ परचेज करना है या फिर आपको study for civil services के किसी कोर्स में एनरोल करवाना है, सो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाओ, वहाँ पर कॉन्टैक्ट नंबर्स दिए हुए हैं, उन कॉन्टैक्ट नंबर्स पर अब भी कॉल करो और बात करके आप इस पीडीएफ को परचेज कर सकते हो, या फिर जिस भी कोर्स में आपको एनरोल करवाना है, जो भी आपको बात करनी है, ऑफिशियल नंबर्स पर आप बात कर सकते हो, ठीक है। चलो शुरू करते हैं आज के अपने सेशन को। सो आज 51 नंबर के क्वेश्चन से चलेंगे। पीछे के 1120 क्वेश्चंस को देखने के लिए प्लेलिस्ट में आपको जाना ही होगा। चलो क्वेश्चन क्या है कि भ्रंशन प्रक्रिया के कारण निम्नलिखित में से कौन सी स्थलाकृतियां बनती हैं। अब ये भ्रंश घाटी और रैंप घाटी बनती है, आपका ब्लॉक फॉरेस्ट और होस्ट पर्वत बनते हैं, ब्लॉक पर्वत और होस्ट पर्वत जो है ये बनते हैं, दोनों बनते हैं, या फिर भ्रंश घाटी और जो ब्लॉक पर्वत है ये बनता है। सो यहाँ पर अगर हम बात करें तो इसका आंसर क्या आएगा हमारा ऑप्शन सी, यानी कि भ्रंश घाटी और रैंप घाटी भी बनती है भ्रंशन प्रक्रिया से, और भ्रंशन की प्रक्रिया में जो आपका ब्लॉक पर्वत होते हैं और जो हॉस्ट पर्वत होते हैं ये भी बनते हैं। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। इसमें पूछा गया है कि निम्न में से कौन सी अंतर्जात बल है, ठीक है। अब ये आपका पटल विरूपणी बल है, ये आपका हिमनद है, अब शरण है, या फिर ये आपका बहता पानी है, कौन सा है जो कि आपका अंतर्जात यानी कि अंदर से लगने वाला फोर्स कौन सा है। सो इसमें हम बात करें इसकी, देखो आंसर तो इसका क्या होगा हमारा ऑप्शन ए, यानी कि जिसमें हम बात कर रहे हैं पटल विरूपणी बल की क्या, यानी कि जो ऊपर का क्रस्ट है वही उसका पूरा चेंज हो जाए, ठीक है। अब अगर बात करोगे आप पटल विरूपणी बल की, तो इसमें हम बात करें किसकी, ज्वालामुखी की, भूकंप की। भूकंप आया, सब कुछ जो है ऊपर का तहस नहस हो गया, पूरा जो स्ट्रक्चर है वो चेंज हो गया, ठीक है। अगर ज्वालामुखी फटा, उसके बाद ऊपर से मतलब उसके अंदर से मैग्मा निकला, ठीक है, ऊपर आया तो लावा बन गया, और लावा बन के वो एक जगह इकट्ठा हो गया, एक पर्वत बना दिया। मतलब जो चेंज हो रहा है क्रस्ट पर, यानी कि बटल पटल विरूपणी बल, ये कौन से होंगे जो इंटीरियर फोर्सेस के थ्रू हो रहे हैं, मतलब ऊपर का जो पटल है वो पूरा चेंज हो रहा है। वहीं अगर बहिर्जात बल की बात करोगे तो बहता हुआ पानी हो गया, समुद्र की लहरें हो गई, मतलब वो सारे फोर्सेस जो ऊपर से लग रहे हैं, ठीक है। चलो इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
पूछा गया है कि निम्नलिखित कथनों पर आप विचार करें और बताना यह है कि भैया कौन सा कथन इसके अंदर सही है। पहला कथन यहाँ पर है कि पटल विरूपणी बल की अगर हम बात करें तो इसमें वे सभी प्रक्रियाएँ शामिल होती हैं जो कि भूपर्पटी के कुछ हिस्से को स्थानांतरित ऊँचा या निर्मित करती हैं। तो अभी हमने इसके बारे में बात करी है भैया, बिल्कुल सही बात है, ऐसा होता ही है, ठीक है। दूसरा है आपका पर्वतनी महाद्वीपीय निर्माण प्रक्रिया है, जबकि महाद्वीप रचना जो है वो पर्वत निर्माण प्रक्रिया है। तो दूसरा यहाँ पर स्टेटमेंट हमारा कैसा है, इनकरेक्ट है, जबकि पहला स्टेटमेंट यहाँ पर एकदम सही है कि अगर हम अंतर्जात बलों की बात करें उसकी तीव्रता की वजह से क्या होगा, धीरे धीरे या फिर धीरे धीरे जैसे भी समझो, मतलब ऊपर जो आपका क्रस्ट है उसका आकार, उसकी प्रकृति सब कुछ चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो पहला स्टेटमेंट सही है, दूसरा स्टेटमेंट सही नहीं है। तो आंसर हमारा क्या आएगा यहाँ पर, ऑप्शन ए। चलो इसके बाद मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसमें पूछा गया है, आपको दो स्टेटमेंट दिए हैं, ठीक है, और आपसे पूछा गया है कि कौन सा स्टेटमेंट है जो कि सही है, जो करेक्ट स्टेटमेंट है वो आपको बताना है। पहला है कि संपीड़न बल और जो तनाव बल है ये लंबवत लगता है, बिल्कुल गलत है। दूसरा है ऊपर मुड़े हुए चट्टानों की, चट्टानों को जो अपनति है और वो नीचे धसे हुए चट्टानों को अभिनति कहा जाता है। मतलब जो ऊपर मुड़े हुए चट्टानें होती हैं उनको क्या बोला जाता है, अपनति बोला जाता है, और नीचे मुड़ी हुई चट्टानों को क्या अभिनति बोला जाता है। ये एकदम सही बात है, ठीक है। सो सेकंड स्टेटमेंट यहाँ पर सही है केवल। सो आंसर क्या होगा हमारा, ऑप्शन बी। इसके बाद मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इस क्वेश्चन में भी आपको स्टेटमेंट दे रखे हैं और आपसे पूछा गया सही स्टेटमेंट कौन सा है। सबसे पहले बात करें पहले स्टेटमेंट की। पहले स्टेटमेंट में आपसे बोला गया है कि सामान्य तल पर क्षैतिज रूप से काम कर रहे संपीड़न यानी कि कंप्रेसिव फोर्स जो होती हैं उनकी वजह से जो चट्टानें होती हैं उनकी पर, परतों के मुड़ने की प्रक्रिया को वलन कहते हैं, यानी कि फोल्ड कहते हैं। अरे यार बिल्कुल सीधी सी बात समझो कि अगर यहाँ पर एक ये मान लो एक कागज़ है तुम्हारे पास, ऐसा कागज़ है, ठीक है, तुमने इधर से कंप्रेशन का फोर्स लगाया, इधर से लगाया, मतलब दोनों हाथों के बीच से तुमने कागज़ को मोड़ना शुरू करा तो कागज़ क्या हो जाएगा, ऐसा हो जाएगा ना, ये क्या एक फोल्ड बन गया। तो वही कह रहा है कि जब कंप्रेसिव फोर्स लगती है तो एक फोल्ड बन के चला जाता है। तो यही बात तो है। तो पहला स्टेटमेंट तो एकदम करेक्ट हो गया। अब देखो दूसरे स्टेटमेंट की बात करते हैं। इसमें कहा गया है कि दोनों संपीड़न और तनाव बलों के संयुक्त प्रभाव के कारण वलन बनते हैं, हालाँकि तनाव बल अधिक महत्वपूर्ण होगा। ये बिल्कुल सही बात है, ठीक है। ये मतलब
तो आगे चले नेक्स्ट क्वेश्चन को देखें। इससे पहले कुछ एक इन्फॉर्मेशन है आप लोगों के लिए जो बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप लोग उत्तर प्रदेश पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं, आप आरओ की तैयारी करना चाहते हैं, बीईओ की तैयारी करना चाहते हैं, इन तीनों एग्जाम की अगर आप तैयारी करना चाहते हैं तो study for civil services के कोर्सेज को आप ज्वाइन कर सकते हैं कंप्लीट तैयारी के लिए। ये वन स्टॉप डेस्टिनेशन है, यहाँ पर आपको सब कुछ मिलेगा, जिसमें study material रहेगा, टेस्ट सीरीज रहेंगी, पेड क्विज रहेंगी, सब कुछ आपको एक ही जगह पर मिलेगा और ये सब कुछ सफिशिएंट होगा आपके एग्जाम को क्रैक करने के लिए, एग्जाम को निकालने के लिए। लेटेस्ट ग्रुप स्टार्ट हो चुके हैं और उन ग्रुप में आपको एडमिशन लेने के लिए सिंपली जो ये नंबर मैं आपकी स्क्रीन पर लिख रहा हूँ, इन नंबर्स पर आप कॉल कर सकते हैं eight five six four eight eight zero five three zero इस नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं। इसके अलावा nine six nine six zero six six zero eight nine इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं या फिर आप seven five two three eight six double four double five इन तीनों में से किसी भी नंबर पर कॉल करके आप हमसे संपर्क कर सकते हैं और ये लेटेस्ट ग्रुप जो है इसमें आप एडमिशन ले सकते हैं।
क्वेश्चन में बस एक थोड़ा सा यहाँ पर डिफरेंस होना चाहिए था कि निम्नलिखित में से कौन सा एक रैंप घाटी का उदाहरण नहीं है, ये यहाँ पर होना चाहिए था, ठीक है? क्योंकि नर्मदा घाटी भी है, ताप्ती घाटी भी है, ऊपरी दामोदर भी है, ब्रह्मपुत्रा घाटी इसका एग्जाम्पल नहीं है। सो आंसर क्या आएगा यहाँ पर? ऑप्शन सी। चलो इसके बाद अगले क्वेश्चन की तरफ पढ़ते हैं। इस क्वेश्चन में यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया पटल विरूपण को दर्शाती है। अब ये पटल विरूपण को कौन सी दर्शाती है? ये महाद्वीपीय निर्माणकारी बल है, ये पर्वत निर्माणकारी बल है, भूकंप है, प्लेट विवर्तनिक है। सो देखो यहाँ पर पहले की बात करोगे, जब महाद्वीप बनेंगे तो ऑब्वियसली बात है कि महाद्वीपों के बनने की प्रक्रिया में जो ऊपरी सतह है वो चेंज होगी ही होगी। पर्वत बनेगा तब भी ऐसा ही होगा, भूकंप आएगा तो ऑब्वियसली बात है, जब प्लेट टेक्टोनिक्स होंगे तब भी ऐसा ही होगा, यानी कि ऑप्शन ए यहाँ पर हमारा सही आंसर आएगा। चलो अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। पूछा गया है कि मृत घाटी के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है वो यहाँ पर सही है, ठीक है, सही करेक्ट मतलब सही स्टेटमेंट जो है वो चूज करना है आपको डेथ वैली के बारे में। कहाँ पर लोकेटेड है? संयुक्त राज्य अमेरिका में। संयुक्त राज्य अमेरिका में कहाँ पर लोकेटेड है? तो वो है आपका क्या, जो कैलिफोर्निया है, ठीक है। तो पहला स्टेटमेंट तो यहाँ पर हमारा सही हो गया, ठीक है। अब दूसरे स्टेटमेंट की बात करते हैं। दूसरा स्टेटमेंट है कि ये जो है आपका भ्रंश घाटी या फिर रैंप घाटी का एक एग्जाम्पल है। सो, दूसरा स्टेटमेंट यहाँ पर एकदम गलत है क्योंकि ये उसका एग्जाम्पल नहीं है। और ये जो है लोकप्रिय रूप से डेविल्स गोल्फ कोर्स के नाम से भी इसको जाना जाता है। This is absolutely correct. So answer क्या आएगा हमारा? ऑप्शन डी, यानी कि एक और तीन जो है वो यहाँ पर डेथ वैली के बारे में सही स्टेटमेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। इसमें पूछा गया है कि वलन लहरों की तरह मोड़ हैं और जो क्रिस्टल चट्टानों में बनती हैं, वलन के कारण क्या है? महाद्वीपीय निर्माणकारी बल है, पर्वत निर्माणकारी बल है, बहिर्जात बल है, उपरोक्त में से कोई भी नहीं, ठीक है। सो इस क्वेश्चन की बात करें तो आंसर यहाँ पर हमारा क्या होगा? ऑप्शन बी, यानी कि पर्वत निर्माणकारी बल। अब अगर जब हम बात कर रहे हैं यहाँ पर कि वलन लहरों की तरह की जो फोल्ड हैं और जो क्रिस्टल चट्टानों में बनती हैं वो वलन के कारण क्या क्या है, तो वलन के कारण क्या है आपके, ये इसमें जो है आपका ऑप्शन बी हमारा सही आंसर होगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। That will be the last question of the session. इस क्वेश्चन में यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि निम्नलिखित में से किसे सबसे प्रथम उच्चावच लक्षण के रूप में माना जाता है? महाद्वीप, महासागर के बेसिन, दोनों या एक भी नहीं इनमें से। तो सही आंसर क्या आएगा आपका? ऑप्शन सी, यानी कि दोनों। चाहे हम बात करें किसकी, उच्चावच लक्षण के, मतलब जो आपका प्रथम उच्चावच लक्षण के रूप में माना जाता है किसको, तो वो आपके महासा महाद्वीप भी हैं और महासागर के बेसिन भी हैं, ठीक है। सो इसी के साथ इस वाले सेशन को यहाँ पर एंड करते हैं। आई होप ये वाला सेशन इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, have a nice day, bye bye.